आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे mutton paya या कश्मीरी में जिसको pache कहते हैं वो कैसे बनाते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है, इनको इंग्लिश में trotters भी कहते हैं। और आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, बनाइएगा ये रेसिपी ऐसे ही और हमें फीडबैक अपना सेंड कीजिएगा हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे। हमने इस वीडियो में आपको क्लीन करना भी दिखाया है इसको, तो ज़रूर ये वीडियो देखिएगा पूरा और स्किप नहीं कीजिएगा। हमारी चैनल Kashmir Food Fusion को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ये बेल आइकन आपको दिख रहा होगा ये प्रेस कीजिएगा ताकि आपको वीडियो के अपडेट्स मिलते रहे, वरना आपसे स्किप हो जाते हैं वीडियोस कुछ। और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना नहीं भूलिएगा। इंग्रेडिएंट्स में हमने यूज़ किया है यहाँ पे mutton paya या pache या sheep trotter, या हमने आधा किलो लिया है। आप जितनी क्वांटिटी लेना चाहते हैं उतना बना सकते हैं। और हमने अभी गर्म पानी में रखा है, इसको मैं क्लीन करना भी आपको सिखा दूंगी। प्याज लिए हैं गंड तीन से चार आप लेंगे ये। फिर हमने यूज़ किया यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल या कशुर तेल ऑथेंटिक फ्लेवर के लिए, सॉल्ट नून, रेड चिली पाउडर वज़ल मरचवांगन, टर्मरिक लेदर, फेनल सीड पाउडर कश्मीरी में बदियान, जिंजर गार्लिक पेस्ट दगित अदरक रुहन, जिंजर पाउडर या शोंट, ग्रीन कार्डमम निचल क्लोज रंग, सिनेमन स्टिक दालचीन, ब्लैक कार्डमम बडल। तो सबसे पहले आपने जो रखे थे trotters पानी में, गर्म पानी में हमने रखे थे ताकि जो इसमें ऊपर बाल वगैरह है वो थोड़े सॉफ्टन हो जाए। और आपको चाकू से इस तरीके से इसको रब करना है, रिमूव करना है। याद रखिए आपको बहुत ज़्यादा इसको हार्ड प्रेस नहीं करना है, हमें इसका जो ये मीट मीटी वाला पोर्शन है वो रिमूव नहीं करना है। सिर्फ इसमें जो एक्सेस ऊपर होगा, कोल वगैरह लगा या तो बाल जो ये जलाते हैं इसको तैयार करने के टाइम पे, हमें बस वो रिमूव करना है। तो आप चाकू हल्के हाथ से ही घुमाएंगे और इस तरीके से इसको रिमूव कर देंगे ताकि ये क्लीन हो जाए प्रॉपरली। इसमें एक्सेस जो भी लगा होगा वो आप रिमूव कर देंगे, हेयर हो चाहे वो बर्नट हेयर हो या तो कुछ और लगा हो कोल वगैरह, वो रिमूव कर देंगे आप। और इस तरीके से आप सारे पाया जो है वो क्लीन करके रख देंगे। और फिर फर्दर हम आपको दिखाएंगे कैसे इसको आपको कुक करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जितना हो सकता है, जितना ये ब्लैक पोर्शन उठ रहा है पॉसिबली उतना हम इसको रिमूव कर देंगे और सारे पाया को ऐसे क्लीन करेंगे। अब हमने लिया है इनको एक प्रेशर कुकर में, आप किसी भी कंटेनर में लीजिए और उसमें पानी डालिए जितना उसको पानी कवर करेगा। पानी डालने के बाद हम इसको लिड से ढक के रखेंगे जब तक इसमें एक से दो उबाल आएंगे। एक तो उससे कम इसका ऊपर आ जाएगा और उसमें स्मेल वगैरह थोड़ी भाग जाती है। तो हम इसको एक से दो उबाल आने के बाद ये पानी फेंक देंगे और जो ये पाया है या pache इनको अच्छे से क्लीन करेंगे। तो अच्छे से वॉश करने के बाद हम ये देखिए, पहले आप देख सकते हैं उबल रहे थे ये। अब हम इनको अच्छे से वॉश करेंगे और डाल देंगे नए प्रेशर कुकर में दूसरे, जिसमें आपको इसको कुक करना है। प्रेफरेबली थोड़ा बड़ा होना चाहिए। इसमें भी हम पानी डाल देंगे उतना कि जो ये pache है या पाया इनको ये कवर कर दे प्रॉपरली अच्छे से। तो पानी डाल दिया है। अब जाएंगे इसमें बाकी स्पाइसेस, चार छोटी इलायची, चार लौंग, एक दालचीनी की स्टिक, दो बड़ी इलायची। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करेंगे, मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच डाल दिया है। जिंजर पाउडर या शौंठ आधी छोटी चम्मच, फेनल सीड पाउडर या बादियान एक छोटी चम्मच, टर्मरिक पाउडर या लेदर एक छोटी चम्मच। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक का पेस्ट दो छोटी चम्मच। अगर आप चाहें तो आप घर पे जो नॉर्मल होता है गार्लिक रोहन वो डाल सकते हैं। तो स्पाइसेस डालने के बाद हम इसको लिड इस तरह से ऊपर रखेंगे कि इसको उबालना है, सिर्फ अभी प्रेशर कुकर बंद नहीं करना है। जब ये उबल रहा होगा हम तड़का तैयार करेंगे। मस्टर्ड ऑयल लेंगे एक पैन में, गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे पहले एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, एक छोटी चम्मच ज़ीरा और फिर डाल देंगे प्याज। मैंने यहाँ पे तीन प्याज लिए हैं चॉप करके और हमें इनको फ्राई करना है, तड़का तैयार करना है। प्याज आपको कम्प्लीटली ब्राउन नहीं करने हैं, डार्क ब्राउन। जब ये ब्राउन होने लग जाएंगे तो हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च एक छोटी चम्मच, या जितना आप खाते हैं तीखा आप एडजस्ट कर सकते हैं। फिर हमें जो ये प्याज है इनको फ्राई करना है अलॉन्ग विद रेड चिल्ली, ताकि रेड चिल्ली जो है लाल मिर्च इसका कलर अच्छा आए। जब भी लाल मिर्च को तेल पे फ्राई करते कलर बहुत अच्छा आता है। अब हम ये तड़का डाल देंगे प्रेशर कुकर में जिसमें हमने mutton paya रखे थे, और फिर उसके बाद हम विसल इसको क्लोज़ करेंगे। पहली विसल हाई फ्लेम पे रखेंगे और बाकी तीन हमने लो फ्लेम पे रखी थी। तो हमारे mutton paya चार विसल्स के बाद तैयार हो चुकी थी। अगर आपकी भी फ्रेश होंगी तो फिर चार विसल्स आर इनफ, अदरवाइज़ अगर फिर से हार्ड होंगी आप फिर से रख सकते हैं विसल बंद। तो ये देख सकते हैं आप, मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी ये कितनी सॉफ्ट हो चुकी है and it's really mouth watering. और कलर आप देख सकते हैं करी का कितना ज़्यादा अच्छा आया है, रेड कलर। तो आप भी इसी तरीके से बनाइएगा। हम हल्का सा इसमें डाल रहे हैं कोरिएंडर गार्निश के लिए, ज़्यादा नहीं डालिएगा, it will spoil the taste. तो आप लिड से इसको इस तरीके से ढक रहे हैं थोड़ी देर के लिए और फिर हम सर्व करेंगे इसको हॉट। ये देख सकते हैं आप, राइस के साथ इसको खाया जाता है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। It's one of my personal favourites. यहाँ पे हम करी डाल रहे हैं चावल पे और जो पाया है उसको तोड़ेंगे, हम आपको खा के दिखाएंगे। और आप भी वीडियो बनाइएगा या फोटोग्राफ बनाइएगा, हमें भेजिएगा रेसिपी बना के ज़रूर, और हम फीडबैक शेयर करेंगे अपने इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे। तो मैं यहाँ पे टेस्ट कर रही हूँ, तो आप लोग भी घर पे टेस्ट कीजिएगा और हमें भेजिएगा। तो यहाँ पे मैं बिस्मिल्लाह कर रही हूँ and trust me, it is so tasty, so mouth watering that you would want to make it again. So please like this video और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।